नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों, उल्लू को mata Laxmi का वाहन माना गया है। उल्लू को लेकर हमारे समाज में कई तरह की मान्यताएं प्रचलित हैं। उल्लू को अक्सर रात का राजा कहा जाता है और उसे अच्छा या बुरा होने का पूर्वाभास हो जाता है। दोस्तों, आज हम आपको शकुन शास्त्र के अनुसार बताएंगे कि उल्लू को कब दिखना शुभ होता है और यह कब आपके लिए अशुभ संकेत देता है। साथ ही यदि कोई गर्भवती महिला को उल्लू दिखता है तो यह उसके लिए लाभकारी होगा या फिर अशुभ। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हम जो बातें, जो रहस्य आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताते हैं, यह आपको आज की किताबों में नहीं मिलेगा, क्योंकि हजारों साल पहले जो आर्षि मुनि पहाड़ों जंगलों में जप ताप करके तथा बहुत ही मेहनत के बाद जो ज्ञान अर्जित किए थे, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो चलिए बिना समय गवाए जानते हैं अपने गुरुजी से उल्लू के इस रहस्य के बारे में। घर में उल्लू आने से क्या होता है? उल्लू के बारे में हम सभी जानते ही हैं, जिसकी दो बड़ी बड़ी आंखें होती हैं और यह अपनी गर्दन को घुमा सकता है। उल्लू को खासकर तांत्रिक क्रियाओं के अंदर बहुत अधिक इस्तेमाल किया जाता है। इस वजह से इसका बहुत अधिक शिकार भी किया जाता है। उल्लू का महत्व तंत्र शस्त्र के अंदर बहुत ही अधिक होता है, क्योंकि उल्लू की मदद से कई प्रकार की तंत्र क्रियाएं होती हैं। फिर भी उल्लू को मारना पाप है और यह कानूनी रूप से अपराध है। यूरोप के अंदर उल्लू को काले जादू से जोड़कर देखा जाता है, वहीं चीन के लोग इसको सौभाग्य का प्रतीक भी मानते हैं। उल्लू के अंदर बहुत तरह की जादुई ताकतें होती हैं, ऐसा भारत के अंदर माना जाता है। तांत्रिक मानते हैं कि इसकी मदद से शक्तियां हासिल की जा सकती हैं। उल्लू को लक्ष्मी का वाहन भी माना जाता है और यह कहा जाता है कि जो लोग उल्लू का अपमान करते हैं उनके घर से mata Laxmi रूठ जाती है। उल्लू के अपमान पाप माना गया है। सौर उल्लू लक्ष्मी देवी का वाहन हो या किसी और देवी का, लेकिन उल्लू के साथ कई प्रकार के शगुन अपशगुन जुड़े हुए हैं, जिनके बारे में हम यहाँ पर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, उल्लू के दो पहलू होते हैं। उल्लू का दिन के समय घर में आना अशुभ माना जाता है, वहीं रात के अंदर उल्लू का घर के अंदर आना शुभ होता है। यदि आपके घर के अंदर रात में उल्लू आकर कहीं पर बैठ जाता है तो यह आपके घर के अंदर धन आने का संकेत देता है।
दोस्तों, दिन में उल्लू का बार बार घर के अंदर आना बहुत ही अशुभ माना जाता है। यदि आपके घर के अंदर दिन में उल्लू आ रहा है तो आपको रोकने की कोशिश करनी चाहिए। यदि उल्लू दिन में घर के अंदर आकर बोलने लगता है तो यह अशुभ होता है और यह माना जाता है कि मकान जल्दी ही खंडरे आसपास उल्लू बोलता है तो यह समझा जाता है कि आपका घर जल्दी ही खंडरे जा सकते हैं। यदि घर के अंदर उल्लू आता है तो यह माना जाता है कि आपके घर के अंदर कुछ बड़ा बुरा होने वाला है। उल्लू घर के अंदर विनाश लेकर आता है। बुरे के अंदर आपके परिवार के ऊपर किसी प्रकार का कोई बहुत बड़ा संकट आ सकता है। आपके परिवार का कोई सदस्य बीमार पड़ सकता है। दोस्तों, आपको यह समझना चाहिए कि उल्लू का अचानक से घर आना या ऑफिस के अंदर आना बहुत ही शुभ संकेत होता है। यदि आपके घर रात में अचानक से उल्लू आ जाता है तो यह बताता है कि आपके घर में धन आने वाला है, आपको किसी प्रकार का धन लाभ हो सकता है। दोस्तों, यदि आपने सफेद उल्लू रात के समय देखा है तो यह बहुत शुभ होता है, आपके घर के अंदर मंगल कार्य होने वाले हैं। लेकिन यदि आपने सफेद उल्लू दिन के समय अपने घर के अंदर देखा है तो यह बहुत बुरा संकेत है, आपके घर में कुछ अशुभ होने वाला होता है। रात में उल्लू का आपके घर के अंदर या घर के आसपास बोलना शुभ संकेत होता है। यदि रात को उल्लू घर के अंदर बैठा हो तो उसे घर से बाहर नहीं उड़ाना चाहिए। यह अच्छा माना जाता है। यदि घर के अंदर कोई रोगी गंभीर से गंभीर बीमारी से पीड़ित हो और कोई उल्लू उसको छूकर चला जाए या उसके ऊपर से उड़ता हुआ चला जाए तो यह संकेत देता है कि वह रोगी जल्दी ही ठीक होने वाला है। आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि उल्लू के सभी संकेत बुरे भी नहीं होते हैं, इसके कुछ ऐसे संकेत भी होते हैं जिनको बहुत अधिक शुभ माना गया है। यदि आप आज अचानक से उठे और जैसे ही रूम से बाहर आए अचानक से आपने उल्लू की आवाज़ को सुन लिया, आपने उल्लू को देखने की कोशिश की लेकिन वह नहीं दिखा और उसके बाद आप घबरा गए कि उल्लू की आवाज़ सुबह सुबह सुनना बुरा होता है। अब पता नहीं कि किस प्रकार से पूरा दिन जाने वाला है, लेकिन हम आपको बता दें कि सुबह सुबह किसी उल्लू की आवाज़ का सुनना आपके लिए अचानक से धन प्राप्ति का संकेत है। दोस्तों, यदि आप दिवाली की रात को उल्लू देखते हैं तो यह बहुत ही शुभ संकेत है। यह बताता है कि आपके ऊपर धन की बारिश होने वाली है।
हालांकि दिवाली के ऊपर कुछ तांत्रिक लोग उल्लू की बलि देते हैं, जो एक महापाप है। तांत्रिक मानते हैं कि ऐसा करने से सभी तरह की समस्याएं जैसे बीमारी, मनचाहा प्यार, संतान और व्यापार में उन्नति होती है। उल्लू को तांत्रिक पकड़कर मंगवाते हैं और उनकी बलि देकर प्रेतों को खुश करते हैं, जो सबसे बड़ा महापाप है। पुराणों के अंदर जीव हत्या को सबसे बड़ा पाप माना गया है और जो जीव हत्या करता है वह घोर नरक के अंदर गिरता है। यदि आपको कहीं पर भी दिन में या रात के अंदर उल्लू रोता हुआ दिखाई दे तो अशुभ होता है। उल्लू का रोना यह बताता है कि धन की हानि होती है। धन की हानि किसी भी प्रकार की हो सकती है, जैसे कि आपका पैसा गिर सकता है या आपका पैसा चोरी हो सकती है या आपकी कोई कीमती वस्तु खो सकती है। यदि उल्लू रोता हुआ सुन ले तो आपको अपने धन के बारे में अच्छे से सचेत होने की आवश्यकता है। ऐसा माना जाता है कि यदि आप कहीं पर जा रहे हैं और आपको पीठ पीछे कहीं पर उल्लू दिखाई देता है तो यह आपकी यात्रा की सफलता का संकेत देता है। तो आपको अवश्य ही अपनी यात्रा को पूरा करना चाहिए। यह यात्रा आपके लिए मंगलमय ही होगी। दोस्तों, यदि आप कहीं गए या आप किसी काम से जाकर वापस आ रहे हैं और वापस आते समय यदि आपको सामने की तरफ उल्लू दिखाई देता है तो यह इस बात का संकेत देता है कि आपका काम निष्फल हो सकता है। आपको इस बारे में सचेत हो जाना चाहिए। हालांकि यह सिर्फ उन कामों पर लागू हो सकता है जो निष्फल होने के लायक होते हैं। यदि उल्लू रात के समय या संध्या के समय आपके हाथ पर छपटा मार दे या फिर आपके कंधे के ऊपर बैठ जाए या आपके पास आकर बैठ जाए तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। यदि उल्लू ऐसा करता है तो उस व्यक्ति की लॉटरी लगने वाली होती है, उसको उपर्ण की प्राप्ति होती है। लेकिन यदि उल्लू दिन के समय में परेशान करता है तो धन हानि होने का संकेत होता है। लक्ष्मी राहु और गणपति केतु है, इस वजह से घर के अंदर उल्लू का रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। आप घर के अंदर उल्लू की पिक्चर रख सकते हैं। आपको दक्षिण पश्चिम दिशा के अंदर उल्लू को रखना चाहिए। इसके अलावा आप गोल्डन कलर का उल्लू भी अपने घर के अंदर रख सकते हैं। यह बहुत ही शुभ होता है। उल्लू का स्टेचू ना रखें। उल्लू को कभी भी सीधा नहीं रखना चाहिए। उल्लू का लगातार देखना या आपकी नज़र उल्लू से मिल जाना यह इस बात का संकेत है कि आपके जीवन में अचानक से खुशियां आने वाली हैं।
साथ ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है। वहीं अगर आप काम के लिए जा रहे हैं और आपको बाईं तरफ उल्लू दिखाई दे जाए तो यह भी शुभ माना जाता है। माना जाता है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वह सफलतापूर्वक पूरा हो जाएगा। अगर दाईं तरफ उल्लू दिख जाए तो यह शुभ नहीं माना जाता। इसका मतलब है कि आपको कुछ समय और रुक जाना चाहिए। अगर दक्षिण पश्चिम दिशा से उल्लू दिख जाए या आवाज आ जाए तो यह आर्थिक संकट का सूचक माना जाता है। वहीं पूर्व दिशा की ओर से उल्लू की आवाज आए या इस दिशा में उल्लू दिख जाए तो यह आर्थिक लाभ का सूचक माना गया है। बताया जाता है कि आपके जीवन में धन से संबंधित सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। अगर आपको दक्षिण दिशा से उल्लू की आवाज आ जाए या इस दिशा में उल्लू दिख जाए तो इसका मतलब है कि आप शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर लेंगे। अगर आप कहीं जा रहे हो और तभी उल्लू रास्ता काट जाए तो यह एक अच्छा सगुन माना गया है। इसका मतलब है कि आपका अटका हुआ धन प्राप्त होने वाला है और पुराने कर्ज से भी मुक्ति मिलने वाली है। वहीं अगर आपके ऊपर से उल्लू उड़ जाए तो यह एक संदेश है कि आपको अपने जीवन को नए तरीके से देखने और समझने की जरूरत है। आपके जीवन में जो भी समस्याएं हैं वह खत्म हो जाएंगी और जल्दी आपको सुख शांति मिलेगी। वहीं सपनों में भी उल्लू के महत्व को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर आप सपने में उल्लू को देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको अपनी समस्याओं का समाधान जल्द ही मिलने वाला है। साथ ही आपके अंदर ज्ञान की वृद्धि होने वाली है, जिससे आप खुद की क्षमता पर विश्वास करना शुरू कर देंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।